जितने भी नए ट्रेडर हैं ना उनको तो नहीं पता होगा ये वाली बात, लेकिन जो एक साल पुराने ट्रेडर हैं या जिनको छः सात महीने हो चुके हैं उनको ये बात बहुत अच्छे से पता होगा कि पहले होता क्या था कि मार्केट के अंदर वॉलिडिटी बहुत ज़्यादा होती थी, यानी उतार चढ़ाव काफ़ी ज़्यादा दिखाई देता था और जो प्रीमियम के मूव थे वो भी बहुत तेज़ी से ऊपर की साइड, बहुत तेज़ी से नीचे की साइड आते थे। तो उस समय मुझे अभी भी याद है कि कमेंट, वीडियो के कमेंट में यही कमेंट आते थे कि सर मार्केट में तो बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव हो रहा है, मार्केट में तो बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे हो रहा है, ठीक है, पॉइंट तो मिलते हैं लेकिन ट्रेड करने से डर लगता है। और अभी का आप मार्केट देख लीजिए, अभी का मार्केट क्या है, अभी के मार्केट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए आपका ऑलमोस्ट देखिए चौबीस हज़ार, चौबीस हज़ार दो सौ से, चौबीस हज़ार दो सौ से आपका इस जगह देखिए अभी जो हमारा क्लोजिंग हुआ है पच्चीस हज़ार दो सौ सत्तर के समथिंग, ठीक है। और इसने जो हाई मारा है वो ऑलमोस्ट अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे देखिए पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार तीन सौ पच्चीस के समथिंग हम इसको मान के चलते हैं। वैसे इसका हाई अगर हम देखते हैं तो पच्चीस हज़ार तीन सौ तैंतीस का है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे अगर आप देखो तो देखिए शुरुआत में एक अच्छा मूव मिला, लेकिन यहाँ पे हो क्या रहा है अब कि यहाँ पे देखिए अगर आप देखो तो बहुत छोटी छोटी रेंजों के अंदर काम करता है। और ये चार्ट मैंने आपको जो चार्ट अभी आप देख रहे हो ये चार्ट है आपका वन आवर्स का चार्ट, ठीक है, वन आवर्स का चार्ट है। यहाँ पे अगर आप देखो तो बहुत ही छोटी सी रेंज में देखिए मार्केट काम करता है, ठीक है। और कई बार तो ऐसा होता है कि पूरा दिन, पूरा दिन यानी अगर आप देखो बाईस तारीख के चार्ट को, तो बाईस तारीख को देखिए यहाँ पे बाईस तारीख को ओपन हुआ, ओपन होने के बाद अगर आप देखो बहुत ही छोटी सी रेंज में देखिए इसने काम किया, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखो तो मॉर्निंग में देखिए ये ज़रूर आपका देखिए ऊपर नीचे हो जाता है, ऊपर नीचे देखिए ये इसमें मूव देखने को मिलता है, लेकिन उसके बाद देखिए ग्यारह बारह बजे के बाद देखिए पूरा रेंज बाउंड हो जाता है। फिर जो आपको तेज़ी देखने को मिलती है वो ऑलमोस्ट देखिए, मैं तेज़ी की बात नहीं करूँगा इस जगह, जो मूव देखने को मिलता है वो दो बजे के आसपास। यहाँ पे भी अगर आप देखो तो यहाँ पे भी देखिए बहुत ही छोटी सी रेंज, ठीक है। इस जगह भी अगर हम बात करें तो अभी हो क्या रहा है, ऐसा नहीं है कि मार्केट में आपको मंदी दिखाई दे रही है, मार्केट में तेज़ी है। और इसका देखिए अगर आप यहाँ पे चार्ट देखोगे ना तो यहाँ पे आप देखिए चौदह तारीख को क्या था, चौदह अगस्त को हमको देखिए तेज़ी देखने वाली, लेकिन बहुत छोटे पॉइंटों के साथ, ठीक है, क्लोजिंग देखने वाली। सोलह तारीख को भी डेढ़ परसेंट के आसपास की क्लोजिंग थी। उन्नीस तारीख को भी अगर हम बात करें उन्नीस अगस्त को, तो यहाँ पे भी अच्छी क्लोजिंग देखने वाली। बीस अगस्त को आधे परसेंट के आसपास की, यहाँ पे भी ग्रीन के साइड, यहाँ पे भी ग्रीन के साइड, ठीक है, यहाँ पे भी ग्रीन आपको क्लोजिंग देखने वाली। इस जगह भी पॉजिटिव देखने वाला है। यहाँ पे अट्ठाईस तारीख को भी पॉजिटिव था, उनतीस तारीख को भी पॉजिटिव था और तीस तारीख को भी पॉजिटिव था।
बल्कि अगर मैं अभी भी बात करूं तो आज भी देखिए 42 पॉइंट हमको क्या पॉजिटिव ओपनिंग या क्लोजिंग देखने को मिला, ठीक है। पॉजिटिव क्लोजिंग हमको यहाँ पे दिखाई दे रही है। दूसरी चीज़, ऑप्शन चेन डेटा के बारे में तो हम बात करेंगे, लेकिन मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस जगह से आप सब्सक्राइब कर लीजिए, और जैसे ही आपने सब्सक्राइब किया तो ऑल बेल आइकन को आप बिल्कुल दबा लीजिए, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। अब यहाँ पे अपन समझ लेते हैं कि कैसे काम करना है, ठीक है। इस मार्केट में काम कैसे करना है, इसको डील कैसे करना है। तो देखिए पॉजिटिव तो है, ये तो हमको चीज़ समझ में आ रहा है। यहाँ पे अगर देखिए मैं इस कैंडल को बात करता हूँ तो यहाँ से देखिए अगर आप देखो तो लगातार हमको पॉजिटिव साइन दिखाई दे रहा है, ठीक है। अभी तक ऐसा नहीं हुआ कि यहाँ पे नेगेटिव दिखाई दिया और एक भी करेक्शन नहीं देखने को मिल रहा है। और अगर आप देखो तो धीरे धीरे देखिए धीरे धीरे आपको ये पॉजिटिव की साइड ही जाता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आप समझने की कोशिश कीजिए इसको हम डील कैसे कर सकते हैं मार्केट के अंदर। तो जैसे कि अगर मैं यहाँ पे आपको लगा के दिखाना चाहूँ तो वन मिनट का चार्ट है। वन मिनट के चार्ट को अगर आप देखो ओपन हुआ, ओपन होने के बाद देखिए जिग जैग आपके पैटर्न बने। यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे एक एम पैटर्न देखने को मिल जाता है, फिर उसके बाद रिकवरी और डाउन साइड आपका आ गया, ठीक है। अगर मैं इसी को देखिए फाइव मिनट के चार्ट पे दिखाई दे रहा तो फाइव मिनट के चार्ट पे हो क्या रहा है, साइडवेज हो गया मार्केट, ठीक है। फन फर्स्ट अटैम्प्ट में तो मूव आ गया गैप के साथ, फिर नीचे आया और फिर साइडवेज आपका इस जगह काम करता हुआ दिखाई दिया। पंद्रह मिनट के चार्ट पर भी वही चीज़ें हमको यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। लेकिन अगर मैं जैसे ही देखिए इसमें एक ट्रेंड लाइन लगाता हूँ जैसे नीचे के लेवल से, तो यहाँ पे हमको क्या दिखाई दे रहा है कि इस ट्रेंड लाइन को काफ़ी अच्छे तरीके से फॉलो कर रहा है, ठीक है। दूसरी चीज़ अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे तो यहाँ पे आप समझिए कि अभी आपका देखिए जे वाला जो जोन है, देखिए यहाँ से जे वाला जो प्राइस है, जे प्राइस आपका यहाँ पे सपोर्ट का काम कर रहा है, ठीक है। और इस प्राइस में तो रेंज था, यहाँ पे गैप के साथ ओपन हुआ, फिर सेलिंग आया और यहाँ पे देखिए इसी प्राइस के आसपास ये यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पे ये सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आप समझिए कि ऊपर की साइड तो हमारे लिए ये वाला पूरा रेजिस्टेंस का काम करेगा 300 वाला प्राइस, क्योंकि यहाँ पे सेलर बैठे हुए हैं जो कि आपका 25,300, ठीक है। ये सेलर आपके ऊपर की साइड बैठे हुए हैं। अगर ये ऊपर की साइड इसको ब्रेक करता है, क्योंकि अभी तक हमने एक साइकोलॉजी प्राइस को टच नहीं किया जो कि 25,500, और मुझे ऐसा लगता है कि एक बार ये 25,500 को टच करेगा ऊपर की साइड, फिर हम करेक्शन के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन अभी मुझे ऐसा लगता है कि आज को 150 पॉइंटों से लेकर 200 पॉइंटों के समथिंग का एक अपसाइड मूव देखने को मिलना चाहिए। तो इसके ऊपर अगर ये निकलता है, ठीक है, इतना मूव मुझे देखने को मिलना चाहिए ऊपर की साइड, जो कि आपका 25,500 पे।
क्योंकि होता क्या है कि जब भी मार्केट अपसाइड मूव करता है, नीचे से अपसाइड मूव करना चालू करता है, तो वो एक साइकोलॉजी प्राइस पे आके रुकता है और वो साइकोलॉजी प्राइस अभी तक हमको नहीं देखने को मिली है। तो 25,300 के ऊपर अगर ये निकलता है तो आपको फिर इस जगह 25,340, फिर आपको इस जगह 25,390, फिर आपको इस जगह देखिए 25,440 और फिर आपको इस जगह 25,500, ठीक है, इतना अपसाइड हमको देखने को मिल सकता है। लेकिन अब आप यहाँ पे ये समझिए कि यहाँ पे अगर ये गैप के साथ भी ओपन हुआ या इसको अगर ये ब्रेक करे तो यहाँ पे कंसोलेट करना चाहिए, समय बिताना चाहिए, फिर समय बिता के ऊपर निकलेगा तो वो हमारे लिए एक अच्छा साइन हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि बहुत दिनों से देखिए यहाँ पे ये आपको पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो अगर पॉजिटिव अगर आप देखो तो किसी ना किसी का तो पैसा यहाँ पे लग रहा है जब भी मार्केट आपका ऊपर की साइड जा रहा है। और जो मैंने आपको बोला था कि पच्चीस हज़ार तक जाना चाहिए, यहाँ पे देखिए अगर मैं यहाँ पे देखिए ओ आई डेटा आपको दिखाना चाहूँ तो यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, पच्चीस हज़ार तीन सौ पे अगर आप देखोगे तो पच्चीस हज़ार तीन सौ पे देखिए 84 का ओ आई हमको दिखाई दे रहा है। और अगर मैं पुट की बात करूँ तो यहाँ पे 56 का हमको यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, ओ आई दिखाई दे रहा है पुट का, ठीक है। यानी ऊपर की साइड पोजीशन लोगों की ज़्यादा है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, अगर ये इसको ब्रेक करता है तो फिर ये सीधे यहाँ तक जाने की कोशिश करेगा, ठीक है। दूसरी चीज़, अगर ये नीचे की साइड निकलता है तो नीचे की साइड हमारा जो पच्चीस हज़ार जो दो सौ वाला लेवल है ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इम्पोर्टेंट क्यों है, क्योंकि यहाँ पे आप समझिए अभी तक ये इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा था, ठीक है, इस वाली ट्रेंड लाइन को, और यहाँ पे ये लास्ट में क्या करना चालू किया, इसी के आसपास ये ट्रेड करना चालू किया। अगर ये नीचे की साइड इसको ब्रेक कर देता है और फिर यहाँ पे ये कंसोलेट करके अगर ये नीचे की साइड निकालता है तो ये एक सेलिंग के साइड जा सकता है। अब ऐसा क्यों, देखिए मैं आपको बताने की कोशिश करूँ, ऊपर आपका पच्चीस हज़ार तक जा सकता है, नीचे तक अगर आप देखो तो एक जब बड़ा करेक्शन देखने को मिला था, ठीक है, बड़ा नहीं बोल सकते इसको, करेक्शन बोल सकते हैं, ठीक है, करेक्शन देखने को मिला था। इस करेक्शन के बाद अगर आप देखो तो करेक्शन अभी तक मार्केट के अंदर नहीं आया, ठीक है, छोटा मोटा भी करेक्शन नहीं आता, जब भी आता है रिकवर मार्केट कर देता है। तो अब हम क्या करेंगे, अगर ये पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार दो सौ को नीचे की साइड ब्रेक करता है, पच्चीस हज़ार दो सौ के नीचे काम करना चालू करता है, उसी के आसपास ये कंसोलेट करता है, उसी के आसपास ये समय बिताता है और फिर नीचे की साइड ये ब्रेक कर देता है, तो वहाँ पे हमको सेलर एक्टिवेट हो सकते हैं। क्यों हो सकते हैं? क्योंकि यहाँ पे जिसने सेल किया है वो प्रॉफिटेबल है। अब वो प्रॉफिटेबल जब तक है उसने ये भी माइंड सेट लगा के रखा है कि ऊपर की साइड पच्चीस हज़ार पाँच सौ का प्राइस है, ठीक है, वहाँ का इसने एसएल लगाया होगा और वहाँ से अगर आप देखो तो अभी ये ट्रेड पच्चीस हज़ार तीन सौ के नीचे करना चालू कर दिया है, ठीक है।
यहाँ पे जिसने सेलिंग किया है, जो कि आपका इस जगह पच्चीस हज़ार तीन सौ के समथिंग जिसने सेलिंग किया है, या आपका इस जगह पच्चीस हज़ार तीन सौ पच्चीस के आसपास जिसने सेलिंग किया है, वो कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो यहाँ पे थोड़ा सेफ महसूस करेगा। और अगर इसको दिक्कत भी आती है तो वो किसके ऊपर डरना चालू करेगा, जब ये आपका पच्चीस हज़ार के आसपास पहुँचेगा या आपका पच्चीस हज़ार चार सौ के समथिंग पहुँचेगा। लेकिन अभी तो ये ट्रेड कर रहा है आपका पच्चीस हज़ार दो सौ सत्तर के समथिंग, ठीक है। तो ये पच्चीस हज़ार तीन सौ तक तो देखिए अभी आपका सेव है, क्योंकि ऊपर से ये सेलिंग दे चुका है। अगर ये थोड़ा बहुत भी नीचे की साइड गैप डाउन ओपन हो जाता है तो ये और ज़्यादा सेफ हो जाएगा ये वाला सेलर, ठीक है। अब यहाँ पे जो कंसोलेट किया था बाजार ने, यहाँ पे जो कंसोलेट किया था और कंसोलेट करने के बाद ये वाला जो गैप है इसके अंदर, इस गैप को भी फिल नहीं किया था। यहाँ पे जो सेलिंग आई थी ये भी कहीं ना कहीं ट्रैप हुए थे, क्योंकि मार्केट ने फिर रिकवर कर दिया था इसको। तो इनको भी पैसा चाहिए, ये लोग लॉस करके बैठे हुए हैं, ये लोग क्या करके बैठे हैं, लॉस करके बैठे हैं, इनको भी पैसा चाहिए। तो अब ये पच्चीस हज़ार दो सौ के नीचे अगर निकलता है, पच्चीस हज़ार दो सौ के नीचे निकलता है, तो फिर इसमें एक सेलिंग का पैटर्न देखने को मिलेगा, जिसमें आपका नीचे पच्चीस हज़ार एक सौ पचास, फिर आपका पच्चीस हज़ार सौ और फिर आपका पच्चीस हज़ार तक हम जा सकते हैं। यानी दो सौ पॉइंटों का तो मूवमेंट आराम से आ जाएगा, ठीक है। क्यों आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे समझो, अभी तक आप चार्ट को देखोगे तो चार्ट में कोई ऐसा खास करेक्शन नहीं देखने वाला जो मार्केट के अंदर यहाँ पे दिखाई दे रहा, ठीक है। तो एक करेक्शन की तो नीड है। अब वो करेक्शन कहाँ से आएगा, या तो ये आपका नीचे की साइड पच्चीस हज़ार दो सौ को ब्रेक कर दे तो हम करेक्शन के बारे में सोच सकते हैं, या ये फिर आपका पच्चीस हज़ार तीन सौ से ऊपर निकल जाए और फिर आपका ये पच्चीस हज़ार पाँच सौ के आसपास जाए, वहाँ पे सोच सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसी तरीके से काम करना है, ठीक है। और पच्चीस हज़ार जो पाँच सौ वाला लेवल है, अगर उसके भी ऊपर निकलता है तो फिर हम आगे बात करेंगे, ठीक है। उसके बारे में अभी बात करना सही नहीं होगा। बाकी फिर नीचे सपोर्ट कहाँ पे है, तो नीचे हमारा जो सपोर्ट देखने को मिलेगा वो आपका चौबीस हज़ार नौ सौ और आपका इस जगह चौबीस हज़ार चौबीस हज़ार नौ सौ पचास, ठीक है। ये हमारा एक सपोर्ट जोन रहेगा। अगर ये यहाँ से एक करेक्शन भी दे देता है तो फिर ये हमको सपोर्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ से अगर आप देखोगे तो पूरा देखिए ये वाली जो ग्रीन लाइन आपको दिखाई दे रहा है, ये हैवी देखिए यहाँ पे बायर बैठे हुए हैं, यहाँ पे अच्छे खासे बायर हैं, तो यहाँ पे ये कैप्चर करेंगे मार्केट को, ठीक है। क्योंकि एक देखिए एक डिप हमको नहीं देखने वाला, अगर ये डिप आ जाता है और इसके प्राइस के आसपास मिलता है तो यहाँ पे हमारा बाइंग जोन होगा, जो कि पच्चीस हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार चौबीस हज़ार नौ सौ पचास तक, ठीक है। ये हमारा इम्पोर्टेंट सपोर्ट है और यहाँ पे हमारा बाइंग जोन है, ठीक है। बाकी वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।